नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 20 चुनाव के लिए 27 को जारी होगी वोटर लिस्ट। झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर मतदाता पुनरीक्षण के बाद वोटर लिस्ट 27 अगस्त को जारी होगी। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने बताया है कि झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए जिला से लेकर राज्य स्तर पर तैयार हैं। वे सोमवार को निर्वाचन सदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने सैल्यूट टू बीएलओ अवार्ड और झारखंड चुनाव क्विज को लॉन्च भी किया है। साथ ही लोकसभा चुनाव से संबंधित सांख्यिकी रिपोर्ट भी जारी की है। उन्होंने कहा है कि अब चुनाव आयोग की टीम का इंतजार किया जा रहा है। निर्धारित तिथि से छह माह पहले कभी भी चुनाव हो सकता है, उसी को देखते हुए तैयारी की गई है। उन्होंने कहा है कि मतदाता सूची जारी होने के एक सप्ताह के अंदर 2024 के साथ साथ 2019 और 2014 चुनाव के मतदाताओं की संख्या के आधार पर बुकलेट भी जारी किया जाएगा। के रवि कुमार ने कहा है कि बीएलओ को सम्मानित करने के लिए salute to BLO award launch किया गया है। इनमें उनतीस हज़ार पाँच सौ बासठ बीएलओ में से हर विधानसभा क्षेत्र के तीन तीन बीएलओ को चयन किया जाएगा। इनमें कुछ बीएलओ को राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर राज्यपाल के हाथों सम्मानित किया जाएगा, जबकि बाकी को जिला स्तर पर सम्मानित किया जाएगा। हजारीबाग में हवलदार की हत्या कर कैदी फरार। हजारीबाग के Sheikh Bhikhari medical college and hospital में भर्ती कैदी शहीद अंसारी सुरक्षा में तैनात हवलदार चौहान हेम्ब्रम की हत्या कर फरार हो गया। घटना रविवार रात करीब ग्यारह बजकर चालीस मिनट की है। पुलिस को घटना की जानकारी सोमवार सुबह मिली। धनबाद के फतरडी चास नाला का शहीद जेपी केंद्रीय कारा हजारीबाग में उम्र कैद की सजा काट रहा है। उसे धनबाद जेल से यहां शिफ्ट किया गया था। वहीं हवलदार चौहान हेम्ब्रम गिरिडीह के पीराटांड निवासी थे। सूचना के बाद एसपी अरविंद कुमार सिंह और एसडीओ फॉरेंसिक टीम के साथ अस्पताल पहुंचे। फॉरेंसिक टीम ने जांच के लिए घटनास्थल से फिंगरप्रिंट भी ले लिए हैं। झारखंड के जूनियर डॉक्टर आज से हड़ताल पर। कोलकाता में एक महिला ट्रेनी डॉक्टर से दरिंदगी के विरोध में पूरे देश के रेजिडेंट डॉक्टर हड़ताल पर हैं। वहीं घटना के विरोध में झारखंड के भी मेडिकल कॉलेज के जूनियर डॉक्टर मंगलवार से हड़ताल पर रहेंगे। जूनियर मेडिकल एसोसिएशन जेडीए और जेडीए स्टूडेंट विंग ने सोमवार को सामूहिक रूप से यह निर्णय लिया है। हड़ताल के दौरान इमरजेंसी सेवाएं छोड़ ओपीडी, ओटी और वार्डों में ड्यूटी समेत अन्य सेवाएं जूनियर डॉक्टर नहीं देंगे। जूनियर डॉक्टरों ने मांग की है कि उचित सबूतों के आधार पर आरोपी के खिलाफ न्यायिक जांच हो और उसे मौत की सजा मिले। जेडीए के वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर अभिषेक ने कहा है कि लंबे समय से डॉक्टरों की सुरक्षा के लिए कानून की मांग की जा रही है, पर सरकार मौन है।
Jharkhand में 122 हाथी कॉरिडोर चिन्हित। विश्व हाथी दिवस के अवसर पर वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग Jharkhand सरकार की ओर से हाथी मानव संघर्ष पर बीएनआर चाणक्य में कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला के दौरान PCCF wild life MP Singh ने बताया है कि Jharkhand में 18 चिन्हित थे, अब 122 हाथी कॉरिडोर चिन्हित किए गए हैं। अधिकतर चाईबासा पलामू में है, वहीं हजारीबाग, रांची, गिरिडीह जैसे इलाकों में भी हाथी कॉरिडोर चिन्हित किए गए हैं। कार्यशाला में चार प्रेजेंटेशन दिए गए हैं। इनमें साउथ इंडिया में हाथी के मैनेजमेंट के दृष्टिकोण की जानकारी प्रेजेंटेशन के माध्यम से दी गई है। वहीं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया की ओर से पश्चिम बंगाल और उत्तराखंड में हाथियों को लेकर काम के अनुभव को साझा किया गया है। बाबा धाम में चौथी सोमवारी पर तीन लाख भक्तों का जलार्पण। सोमवारी से शुरू हुई राजकीय श्रावणी मेला 2024 की चौथी सोमवारी पर बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण के लिए करीब 14 किलोमीटर लंबी कतार लग गई। कभी बादल तो कभी धूप के बीच कांवरिये व श्रद्धालु कांवर यात्रा के साथ जलार्पण के लिए कतारबद्ध होकर आगे बढ़ते रहे। बता दें, राजकीय श्रावणी मेला 2024 की चौथी सोमवारी पर जलार्पण के लिए बाबा दरबार में श्रद्धालुओं का महासमुद्र उमड़ पड़ा। करीब 14 किलोमीटर से भी अधिक लंबी कतार नंदन पहाड़ सिंघवा तक पहुँच गई। आधी रात से राजकीय श्रावणी मेला 2024 की चौथी सोमवारी पर बाबा नगरी में श्रद्धालुओं का महाप्रवाह उमड़ पड़ा। प्रातः चार बजकर तीन मिनट पर बाबा मंदिर का पट खुलने के बाद प्रातःकालीन कांचा जल और सरकारी पूजा के उपरांत आम श्रद्धालुओं की ओर से जलार्पण शुरू हो गया। शिव भक्तों की गूंज से रूट लाइन गूंजमय हो गया। Jharkhand के राज्यपाल दुमका और सीएम हेमंत रांची में करेंगे ध्वजारोहण। Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार उप राजधानी दुमका में ध्वजारोहण करेंगे, जबकि मुख्यमंत्री Hemant Soren रांची के मोराबादी मैदान में ध्वजारोहण करेंगे। बता दें, स्वतंत्रता दिवस पर Jharkhand के मंत्रियों द्वारा जिला मुख्यालय में ध्वजारोहण किया जाएगा। इस संबंध में मंत्रिमंडल सचिवालय एवं समन्वय विभाग ने सोमवार को आदेश जारी कर दिया है। सभी उपायुक्तों को इस संबंध में संबंधित मंत्री से संपर्क कर आवश्यक तैयारी करने को कहा गया है। Jharkhand में 14 से 16 अगस्त तक भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand की राजधानी रांची में सोमवार को मौसम का मिजाज बदला और दोपहर बाद झमाझम बारिश हुई है। वहीं पूर्वी सिंहभूम समेत छह जिलों में कुछ ही घंटों में बारिश हो सकती है। बता दें, राज्य में 18 अगस्त तक बारिश की संभावनाएँ हैं। 15 अगस्त को लगभग सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी। वहीं 14 से 16 अगस्त तक राज्य के उत्तर पूर्वी भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश भी हो सकती है। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गुमला, लातेहार और लोहरदगा जिले के कुछ भागों में अगले कुछ घंटों में गरज के साथ बारिश होगी। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के मुताबिक मंगलवार को राज्य के कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। गरज और वज्रपात की भी आशंका है। आईएमडी ने इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है।
गृह मंत्रालय की बैठक में नक्सलियों के खात्मे की बनी रणनीति। देश के उग्रवाद प्रभावित राज्यों के साथ नक्सल अभियान चलाने को लेकर सोमवार को गृह मंत्रालय के अधिकारियों ने समीक्षा बैठक की है। बैठक में राज्य पुलिस मुख्यालय से डीजीपी अनुराग गुप्ता समेत अन्य अधिकारियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शिरकत की है। बैठक के दौरान डीजीपी अनुराग गुप्ता ने सूचनाओं को ससमय साझा करने, नोडल पदाधिकारी की नियुक्ति करने पर जोर दिया। वहीं उन्होंने बैठक में वामपंथी उग्रवादी पर होने वाली कार्रवाई के दौरान सीमावर्ती क्षेत्रों में उत्पन्न होने वाली समस्याओं पर आपसी सहयोग, सीमावर्ती क्षेत्रों में नक्सलियों पर नकेल कसने के लिए सभी स्तरों पर अंतर्राज्यीय समन्वय बैठक के लिए तंत्र की कार्ययोजना बनाने पर बल दिया। बैठक में आईजी अभियान अमोल वी होमकर ने कहा है कि झारखंड के सभी सीमावर्ती इलाकों में सक्रिय नक्सलियों के खिलाफ प्रभावी कार्रवाई के लिए ससमय सूचनाओं का आदान प्रदान जरूरी है। मंजूनाथ भजंत्री पर निशिकांत का किया केस रद्द। देवघर के तत्कालीन उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री को सोमवार को झारखंड हाई कोर्ट से राहत मिली है। हाई कोर्ट ने भजंत्री के खिलाफ सांसद निशिकांत दुबे की ओर से दर्ज कराई गई प्राथमिकी रद्द कर दी है। निशिकांत दुबे ने अगस्त 2022 में भजंत्री के खिलाफ दिल्ली में जीरो एफआईआर कराई थी। इसके बाद जीरो प्राथमिकी के आधार पर देवघर थाना में भजंत्री के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई थी। सांसद निशिकांत दुबे ने आरोप लगाया था कि 31 अगस्त 2022 को शाम में जब वह प्लेन से दिल्ली जा रहे थे तो तत्कालीन देवघर उपायुक्त मंजूनाथ ने कहने पर सुरक्षा कर्मियों ने देवघर एयरपोर्ट पर उन्हें रोका और धमकी भी दिया। उनके सरकारी कार्य में बाधा डालने का भी निशिकांत दुबे ने आरोप लगाया। भाजपा से कौन होगा सीएम पद का चेहरा, चर्चा तेज। भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव से पहले अपने मुख्यमंत्री के चेहरे के नाम का ऐलान कर सकती है। इसके लिए केंद्रीय संगठन में विमर्श चल रहा है। भाजपा के एक बड़े का मानना है कि मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित कर दिए जाने से मतदाताओं के सामने स्पष्टता रहेगी और लोग भाजपा के पक्ष में मतदान करेंगे। हालाँकि नाम घोषित किए जाने के बाद संभावित गुटबाजी और नाराजगी का भी आकलन किया जा रहा है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren की लगातार हो रही घोषणाओं के बाद भाजपा अपनी राजनीति बदल रही है और किसी आदिवासी चेहरे को सामने लाकर बड़ा संदेश देने का प्रयास में है। सियासी जानकार मानते हैं कि ऐसे में प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी का नाम सबसे प्रमुख है। झारखंड सरकार ट्रेनिंग इंजीनियरों को देगी पंद्रह हजार रुपये। राज्य के सरकारी तथा पीपीपी मोड पर संचालित इंजीनियरिंग कॉलेजों से उत्तीर्ण ग्रेजुएट छात्र छात्राओं को पंद्रह हजार रुपये प्रति माह स्टाइपेंड के रूप में मिलेंगे। वहीं राजकीय पॉलिटेक्निक तथा डिप्लोमा संस्थानों से डिप्लोमा उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को दस हजार रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। यह राशि अप्रेंटिसशिप रूल के तहत दी जाएगी। हालाँकि अप्रेंटिसशिप रूल में इंजीनियरिंग के अप्रेंटिस प्रशिक्षुओं को नौ हज़ार तथा डिप्लोमा प्रशिक्षुओं को आठ हज़ार रुपये देने का प्रावधान है।
इसमें 50 प्रतिशत राशि का वहन केंद्र सरकार के बोर्ड ऑफ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग द्वारा किया जाता है। शेष राशि अर्थात पैंतालीस सौ रुपये तथा चार हज़ार रुपये राज्य सरकार को देना है। राज्य सरकार ने इसकी जगह इंजीनियरिंग उत्तीर्ण प्रशिक्षुओं को दस हज़ार पाँच सौ रुपये तथा डिप्लोमा उत्तीर्ण प्रशिक्षुओं को छः हज़ार रुपये प्रति माह राज्य अंश के रूप में देने का निर्णय लिया है। देवघर से बासुकीनाथ हेलीकॉप्टर सेवा शुरू। Jharkhand सरकार ने बैद्यनाथ धाम, देवघर, बासुकीनाथ और त्रिकूट पर्वत पर हवाई दर्शन सेवा शुरू कर दी है। इसके तहत श्रद्धालुओं को हेलीकॉप्टर से इन तीनों तीर्थ स्थानों का हवाई भ्रमण कराया जाएगा। इसके लिए सात, दस और पंद्रह मिनट के तीन स्टॉल तय किए गए हैं, जिनका निर्धारित किराया क्रमशः बयालीस सौ, पचपन सौ और पैंसठ सौ रुपये है। फोन व वेबसाइट के माध्यम से इसकी बुकिंग कराई जा सकती है। रविवार को इस सेवा के तहत देवघर में हेलीकॉप्टर ने अपराह्न ढाई बजे पहली उड़ान भरी। पहले दिन तीन बार में ग्यारह लोगों ने उड़ान भरी है। सभी लोगों को हेलीकॉप्टर से पूरे देवघर शहर का भ्रमण व दर्शन कराया गया। यहाँ से उड़ान भरने वालों के लिए कई तरह की सुविधा शुरू की गई है। हेलीकॉप्टर से देवघर से बासुकीनाथ आने जाने की भी सुविधा है। धन्यवाद।